Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन 17 की फुल इन्फॉर्मेशन, उसका APPLICATION FORM, EXAM DATE, ELIGIBILITY CRITERIA। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, जैसा कि यहाँ पर मेंशन कर रखा है AIBE2022 APPLICATION FORM, EXAM DATE and ELIGIBILITY CRITERIA को हम अपनी आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए, AIBE2022 APPLICATION FORM will release in the first week of May 2022 in online mode. जो आपका AIBE17 होने वाला है उसका जो APPLICATION FORM है वो रिलीज़ होगा आपका फर्स्ट वीक ऑफ मई में 2022 ऑनलाइन, ऑनलाइन मोड में। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। एंड यहाँ पर AIBE2022 का ओवरव्यू दे रखा है, जो आपका एग्ज़ाम है बेसिकली बेसिक नॉलेज के लिए आपको यहाँ पर बता रखा है। All India bar examination full form ये होती है, मोड ऑफ APPLICATION आपका ऑनलाइन होगा एंड मोड ऑफ एग्जामिनेशन आपका ऑफलाइन एग्ज़ाम होता है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा, pen and paper based test होता है जिसमें आपको ओ एम आर शीट दी जाती है। उस ओ एम आर शीट में आपको जो डॉट दिए जाते हैं उन डॉट्स में अपना आंसर को फिल करना होता है। एंड नेक्स्ट यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दे रखी हैं, जैसा कि यहाँ पर starting online registration first week of May, ये मैंने आप लोगों को बता दिया है। Starting of fee payment through challan second week of May 2022 and last date to register आपकी मई के अंदर ही होगी। अभी पर्टिकुलर कोई इसकी डेट जो है मेंशन नहीं की है। आपका जो AIBE16 का जो रिजल्ट है उसके आने के बाद जो है इसकी AIBE17 की भी आपकी इंफॉर्मेशन उसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन की वहाँ पर अपलोड हो जाएगी। जब वो अपलोड हो जाएगी तो मैं, अ, वीडियो अपनी अपलोड कर दूंगी उससे रिलेटेड, AIBE17 के रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड। तो यहाँ पर मेंशन कर रखा है last date for payment जून में, ये मेंशन कर रखी है। Last date for completion of online form जून में दे रखी है। एंड आपकी एडमिट कार्ड की अवेलेबिलिटी जो है यहाँ पर जुलाई में दे रखी है। सो ये अभी आपकी कोई फाइनल डेट्स नहीं है, बट आपको एक अंदाज़ा यहाँ पर लगाया गया है कि जो आपका एग्ज़ाम है वो मई में हो सकता है या फिर जो आपका रिज़ल्ट है वो अगस्त में आ सकता है, एग्ज़ाम डेट जो आपकी है जुलाई में हो सकता है, ऐसा इन्होंने यहाँ पर बोला गया है। सो ELIGIBILITY CRITERIA क्या है आपके AIBE17 का, वो है एक तो आप जो है इंडियन सिटीजन होने चाहिए जब भी आप इसके लिए एलिजिबल होगे। और आपके पास क्या है, candidate should have completed their 3 years and 5 years LLB degree आपके पास होने चाहिए। या तो आपने बी एल एल बी कर रखी हो या फिर आपने एलएलबी की डिग्री अपनी कर रखी हो, जब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। And there are no minimum marks prescribed in the qualifying exam. ये चीज़ आपको पता होगी कि आपको इस एग्ज़ाम में 40% मार्क्स जो है वो स्कोर करने होते हैं इस एग्ज़ाम को पास करने के लिए। कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम नहीं होता है, आपको सिर्फ यहाँ पर AIBE exam में 40% मार्क्स जो है वो स्कोर करने होते हैं। एंड फिर आपको क्या है, आपकी 3 इयर्स या फिर 5 इयर्स की एलएलबी करने के बाद आपको क्या करना होता है, एनरोल्ड होना पड़ता है अपने स्टेट बार काउंसिल में। जहाँ दिल्ली में रहते हो तो आपको दिल्ली की स्टेट में ही अपना एनरोलमेंट कराना होता है, स्टेट एनरोलमेंट जिसे हम कहते हैं। एंड अगर आप कहीं मध्य प्रदेश में रहते हो या कहीं पर भी, वहाँ पर आपको अपना स्टेट बार काउंसिल में अपना एनरोलमेंट कराना होता है। और फिर आपको क्या होता है, ही या फिर she must possess an advocate ID card आपको मिल जाता है, एनरोलमेंट कार्ड आपको मिल जाता है जिसके ऊपर आपका आईडी नंबर लिखा होता है, वो कार्ड आपको मिल जाता है। फिर यहाँ पर मेंशन कर रखा है कि no age limit is prescribed to appear for this exam. आपकी कोई एज लिमिट नहीं होती है इस एग्ज़ाम को पास करने के लिए, इस एग्ज़ाम को देने के लिए कोई एज लिमिट नहीं होती है पर्टिकुलर, कोई भी कैंडिडेट जो है इस एग्ज़ाम को दे सकता है और यहाँ पर कितनी बार भी वो दे सकता है जब वो चाहे, ठीक है। अगर वो एक एग्ज़ाम में फेल हो जाता है तो वो नेक्स्ट टाइम उस एग्ज़ाम के लिए ट्राई कर सकता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। एंड APPLICATION FORM की अगर हम बात करें तो यहाँ पर उन्होंने लिख रखा है कि जो आपका AIBE17 का APPLICATION FORM है, उसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, the candidate will have to provide details. उसमें क्या करना होगा आपको, अपना नेम, जेंडर, फादर्स नेम या फिर हस्बैंड नेम, कोई मैरिड है तो उसको अपने हस्बैंड का नेम वहाँ पर मेंशन करना होगा, अपने बर्थ जो उसका डेट है वो आपको मेंशन करनी होगी, एंड एड्रेस जो है आपका प्रॉपर वो मेंशन करना होगा, ठीक है। And candidate will also have to upload scan copies of photograph. आपको क्या है, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोज़ जो होंगी आपको वो अपलोड करनी होंगी, अपने सिग्नेचर जो है वो अपलोड करने होंगे, सारी चीज़ें जितनी भी रिक्वायर्ड जो डॉक्यूमेंट्स है वो सारे आप लोगों को अपलोड करने होंगे, ठीक है। आपको अपनी प्रॉपर पासवर्ड जो है, ईमेल आईडी वगैरह जो भी कुछ यहाँ पर बोला गया है, आपकी प्रॉपर जो पेमेंट है, रजिस्ट्रेशन पेमेंट जिसे हम बोलते हैं एआईबी के लिए, वो आपकी होनी चाहिए। एंड फिर एप्लीकेशन फ़ीस जो है इस एग्ज़ाम के लिए वो होगी आपकी ओबीसी, जनरल और ओबीसी के लिए आपकी 3500 है, एंड एससी एंड एसटीज़ के लिए 2500 रुपीज़ आपकी इस एग्ज़ाम AIBE exam के लिए फ़ीस लगती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, चाहो तो आप एसएसबी इस चीज़ का स्क्रीनशॉट भी आप इस चीज़ का ले सकती हैं। एंड मोड ऑफ पेमेंट क्या है, आप both online and offline mode में कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है अगर कोई ऑनलाइन नहीं कर सकता तो वो ऑफलाइन में कर सकता है, ठीक है।
तो यहाँ पर ये सब्जेक्ट्स की जो आपकी मार्क्स है कि कितने मार्क्स में आपका सब्जेक्ट आपको प्रिपेयर करना है, इतने मार्क्स के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ये मैंने एक अलग से अपने वीडियो अपलोड कर रखी है। आप वहाँ से इस वीडियो को पैटर्न, जो एग्ज़ाम पैटर्न के नाम से आपको वीडियो मिलेगी, उसे आप देख सकते हैं कि कितने मार्क्स का जो है सी आर पी सी आएगा, कितने मार्क्स की सी पी सी आएगी, I P C, family law, evidence, वहाँ पर आपको फुल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो गाइस बेसिकली ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो आपके ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन 17 को लेकर, इसका किस तरीके की रजिस्ट्रेशन पैटर्न है, क्या डेट होगी, ये सारी चीज़ें हम अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस की। होप सो आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.